दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास Redmi या mi का मोबाइल है तो आपकी जो लॉक स्क्रीन होती है वहां पर आपको इस तरीके के इमेजेस दिखाई देते हैं बैकग्राउंड पे। तो जब भी आप आपकी फ़ोन की स्क्रीन ऑफ करते हैं या ऑन करते हैं तो ये जो बैकग्राउंड पे वॉलपेपर इसके चेंज होते रहते हैं अपने आप ही। तो ये किस लिए होते हैं? यहाँ पे ये जो glance ऐप है इसकी वजह से होता है ये। तो मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप इस glance ऐप को कैसे डिसेबल कर सकते हैं, इसको permanently हटा सकते हैं, जिससे कि ये जो आपका लॉक स्क्रीन पे जो ये वॉलपेपर अपने आप ऑटोमेटिक चेंज होते रहते हैं, ये यहाँ से हट जाएं। तो अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो इसको करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपने अपनी लॉक स्क्रीन से बाहर आ जाना है और अपने फ़ोन में आ जाना है। और यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने फ़ोन की सेटिंग्स को खोल लेना है। तो जैसे ही फ़ोन की सेटिंग्स खुल जाएगी तो सबसे पहले आप लोग क्या करते हैं, यहाँ पे सर्च करते होंगे glance. तो आप glance लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको glance का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है always on display and lock screen, या फिर यहाँ पे अकेला लॉक स्क्रीन भी लिखा हो सकता है अगर आपका मोबाइल पुराना है। तो आपने इस वाले ऑप्शन पे आ जाना है। तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा glance for mi, तो आपने इस पे टैप कर देना है। तो यहाँ पे सबसे ऊपर ऑप्शन है टर्न ऑन वाला, तो ये ऑन हो रखा है, तो हम इस पे टैप कर देंगे। तो ये हमसे पूछ रहा है कि हम इसको टर्न ऑफ क्यों कर रहे हैं, रीजन मांग रहा है ये। तो यहाँ से आप कुछ भी रीजन दे सकते हैं और उसके बाद आपने नीचे से टर्न ऑफ इसको कर देना है। तो ये जो है हमने glance को टर्न ऑफ कर दिया है, अभी आधा काम हुआ है। तो हम यहाँ से इसको बैक कर देंगे। अब मैं स्क्रीन इसकी ऑफ कर देता हूँ और फिर से ऑन करता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ से अब जो है इसके वॉलपेपर बैकग्राउंड में चेंज नहीं हो रहे हैं, यहाँ पे एक ही फिक्स्ड वॉलपेपर आ रहा है, पर यहाँ पे नीचे glance का आइकन फिर भी दिखाई दे रहा है। तो अगर आप इस आइकन को भी यहाँ से हटाना चाहते हैं तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे यहाँ से हटा सकते हैं। तो आपने क्या करना है, सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपने नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स का, तो इस पर टैप कर देंगे। उसके बाद मैनेज ऐप्स पे आ जाएंगे। तो उस वॉलपेपर क्राउजल के ऑप्शन को हटाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे अगर आप सर्च करेंगे वॉलपेपर क्राउजल तो वो ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलता है। तो आपको क्या करना होगा, ये जो तीन बिंदी का ऑप्शन है इस पे टैप करना है और यहाँ पे शो ऑल ऐप्स पे टैप कर देना है और यहाँ पे आपने सर्च करना है वॉलपेपर। और जैसे आप यहाँ पे सर्च करेंगे यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है आपको वॉलपेपर क्राउजल। ये क्राउजल वाला ऑप्शन है, इस पे आपने टैप करना है और इसको करने के बाद यहाँ पे नीचे आपको uninstall का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे टैप करेंगे और ओके कर देंगे। तो अब जो है वॉलपेपर क्राउजल जो ऑप्शन है हट गया है। अब मैं आपको अपनी लॉक स्क्रीन दिखाता हूँ, फोन की स्क्रीन ऑफ कर देता हूँ, ऑन कर देता हूँ। अब तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है नीचे वो वाला आइकन जो आ रहा था glance का वॉलपेपर क्राउजल वाला, वो हट गया है यहाँ से। तो हमने अब permanently हटा दिया है। अब जो है आपके जो इमेजेस हैं लॉक स्क्रीन की अपने आप चेंज नहीं होंगी। अगर ये वीडियो आपको काम का लगा है तो इसको लाइक ज़रूर करें, साथ ही इसको शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक Subscribe नहीं किया हो तो इसको Subscribe भी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहती हैं। तो मैं मिलूंगा आपको किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।